आपका स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। आज की इस वीडियो में मैं आपको Windows 10 या Windows 11 के लैपटॉप, डेस्कटॉप या पीसी में यूज़र अकाउंट कैसे क्रिएट करते हैं इसके बारे में बताने वाला हूँ। पीसी या लैपटॉप में यूज़र अकाउंट क्रिएट करने के लिए सबसे पहले आप सर्च बार में टाइप कीजिए कंट्रोल पैनल, उसके बाद कंट्रोल पैनल पे क्लिक कीजिए। कंट्रोल पैनल पे क्लिक करने के बाद यूज़र अकाउंट पे क्लिक कीजिए। यूज़र अकाउंट पे क्लिक करने के बाद फिर से यूज़र अकाउंट पे क्लिक कीजिए। यूज़र अकाउंट पे क्लिक करने के बाद मैनेज अनदर अकाउंट पे क्लिक कीजिए। मैनेज अनदर अकाउंट पे क्लिक करने के बाद add a new user in this PC setting पे क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद ऐड अकाउंट पे क्लिक कीजिए। ऐड अकाउंट पे क्लिक करने के बाद जिस नाम से आपको यूज़र अकाउंट क्रिएट करना है वो नाम यहाँ पे टाइप कीजिए। नेम टाइप करने के बाद नेक्स्ट पे क्लिक कीजिए। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद लोकल अकाउंट के आगे में एरो दिया है, उस एरो पे क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद चेंज अकाउंट टाइप पे क्लिक कीजिए। चेंज अकाउंट टाइप पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेटर को सिलेक्ट कीजिए। एडमिनिस्ट्रेटर को सिलेक्ट करने के बाद ओके पे क्लिक कीजिए। ओके पे क्लिक करने के बाद विंडो को क्लोज कीजिए। विंडो को क्लोज करने के बाद इसी तरह से आप Windows 7, Windows 10 या Windows 11 के लैपटॉप, डेस्कटॉप या पीसी में यूज़र अकाउंट क्रिएट कर सकते हो।